नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का आज के अत्यंत ही महत्वपूर्ण और खास ज्योतिष कार्यक्रम सिंह राशि वालों। दोस्तों, आपके चरित्र पर धब्बा लगेगा क्योंकि आपका दुश्मन आपके चरित्र को बर्बाद करने के लिए बड़ा षड्यंत्र रच रहा है। जी हां दोस्तों, कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे, अगर सावधान नहीं रहोगे तो आप बर्बाद हो जाओगे क्योंकि आपके पीछे कोई आपका दुश्मन हाथ धोकर पड़ा है। जी हां दोस्तों, इसलिए आपको हम कह रहे हैं कि आपका चरित्र पर धब्बा लगेगा क्योंकि आपके खिलाफ बहुत बड़ा षड्यंत्र रचा जा रहा है और आपको भनक भी नहीं है, इसलिए सावधान हो जाएं तो आप बच जाओगे, नहीं तो दोस्तों बाद में आप बहुत पछताओगे। और आपको यह भी बता के आखिर वह कौन दुश्मन है दोस्तों, वह आपका अपना ही है जो कि आपको चार लोगों के सामने बेइज्जत करवाना चाहता है। वह आपके तरक्की को देखकर जल रहा है और हर एक रोज नई नई षड्यंत्र रच रहा है। वैसे में आखिर आप उनसे बच कैसे सकते हैं, आपको हम आज के इस वीडियो में उपाय बताएंगे, कुछ बातें बताएंगे जिनके आधार पर आप उनको पहचान लेंगे। जी हां दोस्तों, जो लोग आपसे जलते हैं वो तो खुद परेशान हैं, जलन की वजह से उन्हें नींद नहीं आती होगी, सुकून नहीं मिलता होगा। खुद की खूबियां को जो नजरअंदाज करते हैं वही दूसरों की खूबियों से जलते हैं। वो लोग तो खुद राख कर ही रहे हैं अपने आप को जलाकर, उनका आप कुछ नहीं करें, आप स्वयं में ध्यान दें, ऐसे लोगों को नजरअंदाज करें। तथा हो सकता है वे लोग आपकी उन विशेषताओं से जलते हो जो उनके पास नहीं है। आपको चाहिए कि उनके इस व्यवहार पर ध्यान न देकर अपनी उन विशेषताओं का उपयोग अपने जीवन को सफल बनाने में करें। तथा दोस्तों, खुद को शाबाश दें कि आप अपनी मेहनत या किस्मत से इस लायक बने कि कोई जलन महसूस कर सके। उसके लिए ईश्वर से प्रार्थना करें कि बेचारे को सब बुद्धि मिले। तथा दोस्तों, लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यह होती है क्या फिर आपसे लोग क्यों जलते हैं। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि जलन या ईर्ष्या किसे कहते हैं। ईर्ष्या ऐसा भाव है जो किसी भी व्यक्ति के भीतर तुलना करने के कारण उत्पन्न होता है। तथा जब भी कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के गुण, भाव, शारीरिक दिखावट, धन संपत्ति, रहन सहन, खान पान, रोजमर्रा की गतिविधियों आदि की तुलना खुद से करता है और खुद को उस व्यक्ति से कमजोर पाता है, तब उसके भीतर जलन की भावना उत्पन्न हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए ये कह सकते हैं कि जलन सिर्फ उन्हें होती है जो आपकी सफलता देख खुश नहीं है, क्योंकि आप उनसे आगे हैं और वे लोग हमेशा आपके पीछे। अतः हमेशा याद रखें कि जलन करने वाले लोग हमेशा आपसे सोच और ओहदे में नीचे रहते हैं। ये आपकी सफलता में बाधा नहीं बनने चाहिए, जो कि दोस्तों हंड्रेड परसेंट सच्ची बात है। और साथ में दोस्त आपको हम यह भी बता दें कि ये कुछ संकेत बताते हैं कि आपके आसपास का व्यक्ति नेगेटिव एनर्जी क्रिएट कर रहा है। एक, हमेशा खामियां निकालना। दोस्तों जानकार कहते हैं कि टॉक्सिक लोगों की यह निशानी है कि वे हर वक्त अन्य लोगों में खामियां खोजते रहते हैं।
वे दिन भर इसी उधेड़-बुन में समय व्यतीत करते हैं कि किस व्यक्ति में क्या कमी है। अधिकतर खाली लोग इस तरह की विचारधारा के बन जाते हैं। वे अपना खाली वक्त दूसरों को कोसने और उनकी कमजोरियों को पॉइंट आउट करने में बिताते हैं। ऐसे लोग हर वक्त नकारात्मक रहते हैं, चाहे ऑफिस हो या घर, वे हर वक्त आपके पास बैठकर अन्य लोगों के बारे कुछ न कुछ कमेंट करने में आनंद का अनुभव करते हैं। जी हाँ दोस्तों, सीसीटीवी कैमरा की तरह दूसरों पर नजर रखना, हर समय उनकी नजर दूसरों पर टिकी रहती है कि कोई व्यक्ति कब किस काम को अंजाम दे रहा है। उनकी नजर हर उस गतिविधि पर रहती है जो दूसरों से जुड़ी हो। अपने जीवन पर ध्यान देने की बजाय वे अपना अधिकतर समय दूसरों की बातों को सुनने में निकालते हैं। ऐसे लोग हर वक्त कान लगाकर अन्य लोगों की बातों को सुनने का प्रयत्न करते हैं। फिर वही बात वो पूरे जग में फैलाने में समय नहीं लगाते हैं। ऐसे लोगों से बचकर रहना बेहद जरूरी है तथा मामूली बात पर भी ओवर रिएक्ट करना। जो लोग दूसरों से जलते हैं या जिनका व्यवहार नकारात्मक होता है, वे हर छोटी बात पर रिएक्ट करते हैं। ग्रुप के अन्य लोगों को नीचा दिखाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ऐसे लोग विश्वास के पात्र नहीं होते हैं। दूसरों की पूरी बात सुनने से पहले खुद का रिएक्शन देना इन लोगों की आदत होती है। दोस्तों, अगर आप इन बातों से सहमत हैं, इस वीडियो को सबसे पहले एक लाइक करें और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय, भक्ति भाव से सच्ची श्रद्धा पूर्वक जय माता दी का जयकारा जरूर लगाए। आपके सारे अधूरे काम बन जाएंगे तथा माता दुर्गा जी का भी विशेष कृपा प्राप्त हो जाएगा। और इसी के साथ दोस्तों, अगर आप इस YouTube channel में पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको समय-समय पर हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप उसे आसानी से देख सकें। तो चलिए दोस्तों, अब बिना देर किए ही जान लेते हैं कि आखिर आज आपका राशिफल कैसा रहने वाला है। तो सिंह राशि वालों दोस्तों, आज आप अपनी मेहनत और आत्मविश्वास से अपनी समस्याओं का हल निकाल लेंगे और आपकी छवि में निखार आएगा। पिछले कुछ समय से किसी नजदीकी संबंधी के बीच चल रहे गिले शिकवे दूर होंगे। घर में किसी मांगलिक आयोजन की भी योजना बनेगी तथा अपनी इच्छा पूर्ति जल्दी करने के लिए किसी भी गलत तरीके का इस्तेमाल ना करें, अन्यथा किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। संबंधों की कीमत और महत्वता को भी कायम रखना जरूरी है। अनावश्यक खर्चों पर काबू ना पाया तो बजट गड़बड़ा सकता है। और इसी के साथ दोस्तों, आपको हम यह भी बता दें कि किसी भी काम को स्वीकार करने से पहले अपनी क्षमता का अंदाजा लेना जरूरी होगा। लोगों को दिए गए वचन निभाएं। आसपास के लोगों को आपसे मदद की अपेक्षा होगी। पैसों से संबंधित मदद करने से बचें। अपने अनुभव के जरिए लोगों को सही दिशा दिखाने की कोशिश करते रहें तथा दोस्तों, लोगों के साथ बढ़ रहा परिचय आपको नए अवसर दिला सकता है। साथ ही में दोस्तों, आपको अपने व्यवसाय से लगातार लाभ प्राप्त होगा।
आप अपने अधीनस्थों के समर्थन का आनंद लेंगे। साझेदारी स्थिर रहेगी। पुराने प्रोजेक्ट पूरे करने के बाद ही आप आगे बढ़ें तथा आरामदायक दिन व्यतीत होगा। मन मुताबिक और कलात्मक कार्यों में रुचि रहेगी। आप फ्रेश और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई ऊर्जा का संचार महसूस होगा। घर के किसी अविवाहित सदस्य के लिए विवाह संबंधी बात चल सकती है। नेगेटिव व्यक्तिगत अथवा परिवार से संबंधित कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आज ना लें। आप किसी दुविधा में बुरी तरह फंस सकते हैं, जिसका असर परिवार पर भी पड़ेगा। युवा वर्ग बेकार की गतिविधियों में मस्त रहने की वजह से अपना नुकसान लेकर बैठेंगे। व्यवसाय, अनुभवी लोगों की मदद से बिजनेस में नए कामों की योजनाएं बनेंगी और काम भी कर लेंगे। बिजनेस में आपकी उपस्थिति अनिवार्य है। आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े बिजनेस में फायदेमंद स्थिति बन रही है तथा घर में अनुशासित और व्यवस्थित माहौल रहेगा। विवाहेतर संबंधों का प्रभाव आपके घर की सुख शांति पर पड़ सकता है। परिवार के साथ कोई मनोरंजन प्रोग्राम अवश्य बनाएं। स्वास्थ्य, कभी-कभी आपकी विचलित मानसिक स्थिति का नकारात्मक प्रभाव आपकी कार्य क्षमता पर भी पड़ सकता है। मेडिटेशन, योगा आदि करना इसका बेहतरीन समाधान है। और आपको हम यह भी बता दें कि आज आपका कोई रुका हुआ कार्य बनने की संभावना हो रही है, इसलिए पूरे मनोयोग से अपनी दैनिक गतिविधियों को संपन्न करने के लिए प्रयासरत रहें। अपने व्यक्तिगत मामलों को किसी के समक्ष शेयर न करें। कोई भी काम गुप्त रूप से करने से आपको आशातीत सफलता मिलेगी। नेगेटिव, कोई भी नकारात्मक स्थिति बनने पर धैर्य और संयम से काम लें, क्योंकि गुस्से से काम बिगड़ भी सकते हैं। अपनी वस्तुएं, दस्तावेज आदि संभाल कर रखें, क्योंकि चोरी होने या खोने की स्थिति बन रही है। घर के रखरखाव संबंधी गतिविधियों में लोन लेने जैसी स्थिति भी बन सकती है। व्यवसाय बिजनेस के लिए दिन अनुकूल है। रुके पड़े मामलों को सुलझाने के लिए भी अनुकूल दिन है। अपने आसपास के व्यापारियों से चल रही प्रतिस्पर्धा में आपकी जीत सुनिश्चित है। नौकरी पेशा लोग अपने कार्यों के प्रति लापरवाही न बरतें। लव पारिवारिक सदस्यों के बीच सामंजस्यपूर्ण व्यवहार बना रहेगा। प्रेम संबंधों में भी एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखना जरूरी है। तथा दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि आज आपकी किसी से कोई महत्वपूर्ण बातचीत होने के आसार हैं। टकराव की स्थिति भी बन सकती है या साधारण बातचीत भी हो सकती है, लेकिन यह जो भी हो, इससे आपको सोचने के लिए काफी कुछ मिलेगा और आप पूरे दिन इसी में व्यस्त रहेंगे। आप आज कोई विकर्षण सहन नहीं करेंगे, फिर भी आपको यह महसूस होगा कि इस घटना पर अधिक सोचकर कुछ हासिल नहीं होगा। तथा स्वास्थ्य और कल्याण राशिफल की बात करें तो दोस्तों, आज अपने भीतर अचानक काफी ऊर्जा अनुभव करेंगे और कोई ऐसा काम हाथ में लेंगे जिसे आप काफी समय से टालते आ रहे थे। कोई नया खेल खेलने या शारीरिक व्यायाम का कोई नया तरीका अपनाएंगे। स्वास्थ्य संबंधी आज आपकी सभी अच्छी इच्छाएं पूरी होंगी।
इसीलिए आज अपना ध्यान रखने के लिए बहुत अच्छा दिन है और इसका प्रयोग अपने फिटनेस संबंधी लक्ष्य को प्राप्त करने में करें। और हाँ, कैरियर और धन राशिफल की बात करें तो दोस्तों, आज के दिन विद्यार्थियों, युवा, बेरोजगारों और स्वनियोजित व्यवसायियों के लिए काफी करियर अवसर आएंगे। आप एक ऐसी परियोजना के भागीदार बन सकते हैं जिससे आपके करियर की दिशा परिवर्तित हो सकती है और काफी समय से आपको इसकी तलाश भी थी। आपको इस अवसर का उपयोग काफी समझ के साथ करना है क्योंकि ये अवसर जीवन भर में यदा कदा ही मिलता है और ये काफी महत्वपूर्ण भी है। आपके पूरे करियर की दिशा इस अवसर से परिवर्तित हो सकती है। ये परियोजना विदेश से संबंधित हो सकती है तथा आप उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं और आज आपको इसके लिए कई अच्छी संस्थाओं से प्रस्ताव भी मिलेंगे। छात्रवृत्ति भी मिल सकती है। कोई आपका फायदा उठाने की ताक में है, प्रारंभिक व्यवस्था करते हुए और सूचनाएं एकत्र करने में सावधान रहें। साथ ही में दोस्तों, आपको अपनी लव लाइफ के बारे में कुछ कठोर फैसले लेने पड़ सकते हैं। हालांकि आप दिल से ऐसा नहीं करना चाहते, लेकिन तब भी यह समय ऐसा करने के लिए सबसे अच्छा है। इस बात का फैसला केवल आपके हाथ में है कि आप पिछली बातों से अपनी संकल्प शक्ति को मजबूत होने देंगे या उसके कारण अपने आत्मविश्वास को कमजोर पड़ने देंगे। आप जिस तरीके से अपने पिछले समय को समझेंगे उससे काफी हद तक आपका फैसला प्रभावित होगा। था आप कुछ दिनों से निर्णय नहीं ले पा रहे थे, जिसका असर आपके व्यवहार में भी झलक रहा था। पर यह समय ये सब बातें छोड़ दी आज कर कुछ कर दिखाने का समय है और साथ ही साथ अपने इस व्यवहार को बदलने का भी। आप बिना भयभीत हुए निर्णय ले जो कि आपके भविष्य के लिए अच्छा साबित हो। आप किसी अच्छे जानकार से भी अपने पैसे और अपने पेशे से संबंधित सुझाव ले सकते हैं जो कि आज फायदेमंद साबित होगा। जी हां दोस्तों, आपको हम यह भी बता दें कि इस बात के लिए अधिक सोच विचार ना करें कि अप्रत्याशित घटनाएं क्यों हो रही हैं या बहुत देर क्यों हो रही है। यह आपके भले के लिए भी हो सकता है, जिसके फायदे अभी आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं। अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस देने के लिए कुछ नया प्रयोग करें तथा
दिन भर संबंधियों की आवाजाही रहेगी और मेहमान नवाजी में खुशनुमा समय व्यतीत होगा। वाहन या कोई मूल्यवान वस्तु खरीदने का भी विचार बनेगा। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कोई मार्गदर्शन मिलेगा तथा विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के प्रति सजग रहेंगे तथा इनकम के साथ खर्चे भी ज्यादा रहेंगे। इस समय अपने बजट का भी ध्यान रखना आवश्यक है। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह मशवरा कर ले तो उचित होगा। किसी भी समस्या में घर के वरिष्ठ लोगों का मार्गदर्शन अवश्य लें। और हाँ, व्यवसाय में बेहतरीन सफलता के योग बन रहे हैं, इसीलिए लापरवाही और आलस्य से बचें। पूरे मन से काम करें। अपने कामकाज को पूरी गंभीरता और ईमानदारी से अंजाम दें। इस समय आपकी तरक्की के भी योग बन रहे हैं।
तथा परिवारजनों के बीच मधुर सामंजस्य बना रहेगा। किसी प्रिय मित्र से मुलाकात होने से पुरानी खुशनुमा यादें भी ताज़ा होंगी। साथ ही में दोस्तों, मानसिक तनाव की वजह से थकान होगी तथा ऊर्जा की कमी रहेगी। योगा और मेडिटेशन में भी कुछ समय व्यतीत करें। आपकी लोकप्रियता चरम पर होगी और आप दूसरों पर अधिक प्रभाव डालेंगे। यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहें तो आप व्यावसायिक क्षेत्र में प्रगति कर सकते हैं। तथा दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि।
आपका कोई करीबी शायद आपके कारण भावनात्मक उथल-पुथल के दायरे में है। आप एकदम से निष्कर्ष पर पहुंच जाते हैं और इस बार भी आपने सही से समझे बिना ही इस व्यक्ति पर वफादार न होने का आरोप लगा दिया है। आपके लिए अच्छा यही होगा कि आप पहले शांति से बैठकर सही समय तक का इंतजार करें और अच्छे से सोच लें तथा आपको यह समझना होगा कि आपको स्वस्थ रहने और युवा दिखने के लिए जंक फूड से दूरी बनानी होगी। आप पिछले कुछ दिनों से सामान्य से भी अधिक जंक फूड का सेवन कर रहे हैं। आपको तुरंत खुद पर नियंत्रण करना होगा। आज ही अपने मेनू से जंक फूड हटा दें। इसके स्थान पर खूब फाइबर युक्त खाना खाएं। और हां, ग्रहों की स्थिति ऐसी है कि आप बहुत रोमांटिक और भावनात्मक महसूस करेंगे। आप अभी तक प्यार के मामले में कोई भी जरूरत होने पर केवल बोलकर ही काम चलाते रहे हैं, लेकिन अब आप इन जरूरतों के लिए खुद को दिल से समर्पित करने के लिए तैयार हैं। कुछ करने की आपकी यह दिली पुकार आपको बहुत महत्वपूर्ण समय पर समझ आई है और अगर आप अपने प्रेम संबंध को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आपको बिना देर किए गंभीर हो जाना चाहिए। आज आपको कुछ छुपे हुए शत्रु से सावधान रहने की जरूरत है। यह व्यक्ति आपके साथ मित्रतापूर्ण भाव से आपके साथ काम कर रहा है, पर जैसे कि इतिहास अपने आप को दोहराता है, यह व्यक्ति प्रतिकार कर सकता है या इसके विचार आपसे भिन्न हो सकते हैं। आज आपके लिए ये अच्छा होगा कि आप अपने सारे कार्यों का निष्पादन सही समय पर कर लें ताकि काम का कोई बोझ न रहे और आपको अपने मालिक की डांट न सुननी पड़े। तथा पिछले कुछ समय से चल रही समस्याओं का समाधान आज मिल सकता है। किसी के साथ कोई चल रहा पुराना वाद विवाद दूर होगा। घर के वरिष्ठ सदस्यों की सलाह और अनुभव का अनुसरण करना आपके जीवन में सकारात्मकता लाएगा। आध्यात्मिक स्थल पर कुछ समय जरूर व्यतीत करें। तथा दोस्तों, जमीन जायदाद से जुड़े मामले में लेन देन करते समय सावधानी बरतें, धैर्य और संयम से काम लें। वहम की वजह से किसी के साथ संबंधों में कुछ कटुता आ सकती है। अपनी इस कमी पर काबू पाए। यह समय अपना मनोबल मजबूत बनाकर रखने का है। भाइयों के साथ संबंध मधुर रखना आपका दायित्व है। तथा दोस्तों, बिजनेस में धन लाभ हो सकता है। इस समय कोई बेहतरीन आर्डर भी मिल सकता है, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति में भी सुधार आएगा। मार्केटिंग संबंधी कार्यों को हल करने में आपका उचित योगदान रहेगा। मल्टीनेशनल कंपनी में कार्यरत लोग आसानी से अपना टारगेट हासिल कर लेंगे। लव पति पत्नी के बीच आपसी सामंजस्य और तालमेल उचित बना रहेगा। प्रेमी प्रेमिका को एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। आपकी बातों को समर्थन मिलता रहेगा, इससे आपका विश्वास बढ़ेगा। आगे की बातों के बारे में फिलहाल बिल्कुल विचार न करें। हर बात पर ध्यान देकर सुधार करें। आपको अचानक बड़ा मौका मिल सकता है। आज कुछ अटके हुए पुराने कार्य पूरे हो सकते हैं, इसलिए सकारात्मक रहें। अपने कार्यों पर ध्यान दें।
लंबे समय से अटका हुआ धन मिलने से भी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है। सावधान रहें, पड़ोसियों से विवाद होने की संभावना है। यदि आप साझेदारी करने की योजना बना रहे हैं तो इस पर गंभीरता से विचार करें। सर्दी खांसी की शिकायत रह सकती है तथा घर में सुकून भरा माहौल रहेगा। किसी समारोह आदि में भी परिवार के साथ जाने का प्रोग्राम बनेगा। व्यर्थ के प्रेम संबंधों में अपना समय नष्ट न करें। और हाँ दोस्तों, इन सब बातों का भी ध्यान रखें कि आपको अपनी मेहनत द्वारा ही अपनी महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करनी होगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति का सहयोग भी बना रहेगा। भाई बहनों के आपसी संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। त्योहार संबंधित तैयारी भी रहेगी तथा कोई भी नकारात्मक स्थिति बनने पर सहज बने रहे, जिससे आपका मनोबल अच्छा रहेगा। वार्तालाप करते समय ध्यान रखें कि किसी के मन को ठेस ना पहुंचे। किसी महत्वपूर्ण वस्तुओं के चोरी होने की भी आशंका है, इसलिए अपनी सुरक्षा स्वयं करें। और हाँ, बिजनेस में फायदेमंद स्थितियां बन रही हैं। कुछ बाहरी अनुबंध भी आपके काम को गति प्रदान करेंगे, लेकिन कर्मचारियों की गतिविधियों पर नजर रखने की भी जरूरत है। नौकरी में अपने टारगेट को आसानी से हासिल कर लेंगे। अधिकारी आपके काम से खुश रहेंगे तथा परिवारजनों का आपसी सामंजस्य रखने से घर में उचित व्यवस्था बनी रहेगी। परिवार के संग घूमने का भी प्लान बन सकता है। और साथ ही में दोस्तों, आपको बता दें कि जिन लोगों से आप जुड़े हैं वे अपनी मर्जी के अनुसार आपसे व्यवहार रखते हैं। ये बात समझ आएगी। आपकी कमजोरियों को आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। फिलहाल बाहरी लोगों से थोड़ी दूरियां बनाए रखें। स्वभाव में सुधार करने की कोशिश करें तथा आज दिन परिवार और दोस्तों के साथ बीतेगा। लाभकारी संपर्क होगा। घर के रख रखाव की योजनाओं पर चर्चा हो सकती है। अत्यधिक परिश्रम और थकान से चिड़चिड़ापन हो सकता है। जितना हो सके उधार लेने से बचें। व्यापार के लिए कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है तथा पिछले कुछ समय से जिस विशेष कार्य को लेकर आप प्रयास कर रहे थे, आज उसके बेहतर परिणाम सामने आ सकते हैं। युवा लोग अपनी भविष्य को लेकर सजग रहे तथा अपनी दबी हुई प्रतिभा को उभारे। इससे आपको कोई भी खास निर्णय लेने में सहजता होगी तथा क्रोध और आवेश में आने से बचे। नकारात्मक गतिविधियों और विचारों को अपने ऊपर हावी ना होने दें तथा भाई बहन से भी संबंध मधुर बनाकर रखने की आवश्यकता है। किसी तरह की अनबन होने की आशंका लग रही है। बड़े बुजुर्गों के मार्गदर्शन में समस्याएं सुलझाएं तथा कारोबारी गतिविधियों में सकारात्मक बदलाव आएगा। आपकी योजनाएं व कार्य क्षमता बिजनेस को एक नई गति प्रदान करेगी। आज आप मार्केटिंग संबंधी कार्यों में अधिक ध्यान लगाएं। नौकरी में मन मुताबिक जिम्मेदारी मिल सकती है। लव पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी का योगदान घर के वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा बनाकर रखेगा तथा शांति के लिए किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता करें। आपके घर से जुड़ा निवेश फायदेमंद रहेगा। घर के किसी सदस्य के व्यवहार की वजह से आप परेशान रह सकते हैं। आपको उनसे बात करने की जरूरत है। प्यार के सकारात्मक संकेत आपको मिलेंगे। सहकर्मियों और वरिष्ठों के पूरे सहयोग के चलते दफ्तर में काम तेज रफ्तार पकड़ लेगा तथा सामाजिक और पारिवारिक गतिविधियों में आपका योगदान रहेगा और लोग आपकी बातों को भी महत्व देंगे।
फाइनेंस संबंधी गतिविधियों में सुधार आएगा और आपको मनोनुकूल परिणाम भी मिलेंगे। घर में वास्तु संबंधी नियमों का पालन करने से घर में सकारात्मकता आएगी। साथ ही में दोस्तों, कुछ ना कुछ व्यक्तिगत समस्याएं बनी रहेंगी। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों की कागजी कार्यवाही में कुछ व्यवधान आने की आशंका है। यह समय बहुत ही शांति से व्यतीत करने का है, आवेश में आने से बचें। और हां, कारोबार में कुछ नया करने का मन बनेगा। जल्दी ही इसके अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। सरकारी मामलों में किसी भी तरह की जल्दबाजी ना करें। अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन जरूर लें। नौकरी पेशा लोगों को टारगेट हासिल करने में भरपूर मेहनत करनी होगी। लव दाम्पत्य संबंधों में मधुरता रहेगी। कोई यात्रा का भी प्रोग्राम बनेगा। विपरीत लिंगी मित्र से मुलाकात मन को प्रफुल्लित करेगी। इसी के साथ मौसम के बदलते प्रभाव की वजह से छोटी मोटी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां रहेंगी। संयमित दिनचर्या रखें। थोड़ी सी सावधानी आपको स्वस्थ भी रखेगी तथा काम के विस्तार के बारे में विचार करते समय अपनी जिम्मेदारियों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। परिवार से संबंधित चिंता बनी रहेगी। अपनी क्षमता के अनुसार परिवार के लोगों की मदद करते रहें। समस्या को जड़ से मिटाना फिलहाल संभव नहीं है, लेकिन प्रयत्न करते रहें तथा कोई खास काम शुरू करना चाहते हैं तो परिवार के किसी वरिष्ठ व्यक्ति द्वारा भी महत्वपूर्ण सलाह मिलेगी जो कि फायदेमंद रहेगी। अपनी सोच भी सकारात्मक और संतुलित बनाने के लिए कुछ समय धार्मिक कथा, आध्यात्मिक गतिविधियों के लिए भी जरूर निकालें। जी हां दोस्तों, लेकिन योजना बनाने के साथ साथ तुरंत क्रियान्वित भी करना जरूरी है। ज्यादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल जाएगा। खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु साथ ही आय के साधन भी प्रशस्त होंगे, इसलिए चिंता न करें। विद्यार्थी मौज मस्ती के साथ साथ पढ़ाई पर भी ध्यान दें तथा बिजनेस में नई उपलब्धियां मिल सकती हैं। उचित सूझबूझ और समझदारी से तुरंत क्रियान्वित करें। इस समय मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कार्य में अपना ध्यान केंद्रित रखें। पब्लिक रिलेशन आपके लिए व्यवसाय संबंधी नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं। ऑफिस में शांतिपूर्ण माहौल रहेगा। लाभदायक समय चल रहा है। अगर किसी को पैसा उधार दिया हुआ है, आज उसके वापस मिलने का उचित अवसर है। किसी नजदीकी रिश्तेदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंधों में पुनः मधुरता आएगी, जिससे घर परिवार में भी खुशी भरा वातावरण रहेगा। और हां, जिन समस्याओं को आप खुद सुलझा नहीं सकते हैं, उन समस्याओं के सुझावों पर ध्यान दें। ये सुझाव आपके लिए उपयुक्त साबित होंगे। जीवन में संतुलन बनाए रखें। आगे कैसे बढ़ना है यह आपको जल्दी समझ आएगा। और साथ ही में दोस्तों, इन बातों का भी ध्यान रखें कि आप बहुत दिनों से आज के दिन के लिए बचत करते आ रहे हैं। आज कोई ऐसी खुशी की खबर मिलेगी जो आपके होठों पर मुस्कान और आंखों में आंसू ले आएगी। आज आप पूरे दिन दोस्तों और संबंधियों से घिरे रहेंगे, समय मजे में बीतेगा, लेकिन अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें तथा स्वास्थ्य और कल्याण राशिफल की अगर बात करें तो दोस्तों, आप आज चिड़चिड़े और बीमार से महसूस कर रहे हैं, ऐसा आपकी पेट की तकलीफों के कारण है। लेकिन आपको यह तो समझना ही होगा कि बिना सोचे समझे कुछ भी खाना ही आपकी सब शारीरिक समस्याओं की जड़ है, जिससे बाद में मानसिक तनाव जन्म लेता है। आपको अपनी डाइट पर नियंत्रण करना होगा। आपको शायद ऐसा कर पाना काफी मुश्किल लगेगा। अपने किसी दोस्त को अपने साथ अपने इस कार्यक्रम में शामिल कर लें, उसकी मदद से आपको आसानी होगी। तथा प्यार और संबंध राशिफल की बात करें तो आप में सामाजिक ऊर्जा की अधिकता रहेगी और आप अपने साथी के साथ लोगों से मिल सकते हैं। एक रास्ता आपके स्वभाव में नहीं है, कुछ नवीन करने की कोशिश करें क्योंकि बोरियत आपके संबंधों पर हावी होती दिख रही है। व्यावसायिक और कार्यक्षेत्र से संबंधित मामले एक जबरदस्त गति से आगे बढ़ रहे हैं और ऐसा प्रतीत होता है मानो आप इस बवंडर में फंस गए हैं। आप ध्यान से देखें, आपका साथी किनारे पर आपका इंतजार कर रहा है। तथा कैरियर और धन राशिफल के बारे में आपको बता दें कि अपने बेकार हो गए प्रयासों से निराश न हो, आपको फिर से खड़े होकर प्रयास और कार्य करने की जरूरत है। बेशक आपके द्वारा दी गई जानकारियों से अहम मुद्दों का हल न निकला हो, लेकिन आपको इससे कुछ जटिल विवरणों की एक बेहतर जानकारी मिलेगी। आप आज के दिन का आनंद ले क्योंकि अतीत के निवेश से आपको आर्थिक रूप से लाभ होगा तथा बहुत से अच्छे मौके आपका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आपको उनके लिए पूरे तौर पर समर्पित कोशिशें करनी होंगी, जो कि इस समय आपके लिए कुछ मुश्किल लग रहा है। खास निजी समारोह के लिए इन मौकों को रोके रखना आपके लिए सही है। आप साधारणतया बहुत अच्छे हैं और इसीलिए आपके दोस्त आपसे लगाव रखते हैं। और हाँ, यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप अपने संबंध पर जिद्दीपन को हावी न होने दें। आपका पार्टनर समझौते के मूड में नहीं है, इसलिए आपको ही समझदारी और लचीले रवैये से काम लेना होगा। आपके इस कदम से आपकी रोमांटिक लाइफ में भी सुधार आएगा। आपके पार्टनर को भी आपके दोस्ताना अंदाज का एहसास होगा। अर्थपूर्ण भाव भंगिमाओं से अपने पुराने संबंध को एक नया अर्थ देने की कोशिश करें। इसी के साथ उपाय की बात की जाए तो दोस्तों, ईश्वर में आस्था मानसिक प्रसन्नता बढ़ाने का श्रेष्ठ उपाय है। आस्तिक से बने और पूजा पाठ में रुचि ले।